नमस्कार दोस्तों, साथियों, प्रिय विद्यार्थियों, हम पढ़ने वाले हैं इस क्लास में करंट अफेयर। कोई भी एग्ज़ाम आप देते हैं तो लगभग पिछले छः महीने का करंट अफेयर जो है वो महत्वपूर्ण होता है और साल भर का अगर आप देख लेते हैं तो पर्याप्त होता है, लगभग वहाँ से क्वेश्चन कवर हो जाते हैं। तो पहले हम राजस्थान का करंट अफेयर पढ़ेंगे और ये जो करंट अफेयर है ये आपके राजस्थान में होने वाले प्रत्येक एग्ज़ाम, चाहे पुलिस, पटवारी, कांस्टेबल हो, चाहे कॉलेज असिस्टेंट प्रोफेसर हो, RAS प्री हो, मेंस हो, और भी कोई एग्ज़ाम हो, सभी के लिए राजस्थान का करंट अफेयर राजस्थान में होने वाले एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट होता है। तो जनवरी 2024 से लेके आने वाले टाइम में आपके जब भी एग्ज़ाम होते हैं, अगर मान लीजिए 24 में, तो दिसंबर 2024 तक का, या मान लो जब भी आपके होते हैं, तो पिछले साल भर का जो करंट अफेयर है वो सफिशिएंट रहता है। तो हम जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अभी सात महीने जो है का करंट अफेयर जो आपको पढ़ाएंगे, रिवीजन कराऊंगा मैं, जिसमें जनवरी का, फिर फरवरी का, मार्च का, इस प्रकार से अपने सात क्लासेज में हम सात महीने का करंट अफेयर कवर कर लेंगे। फिर जो है इसके बाद में इनके ऑब्जेक्टिव अभ्यास जो है वो भी आपको करवा दूंगा मैं। प्रत्येक महीने के जितने भी क्वेश्चन बनते हैं पच्चीस, तीस, पचास, उसके ऑब्जेक्टिव अभ्यास भी हो जाएगा। पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर ही मिल जाएगी, तो पहले आप वीडियो केवल सुन लो, समझ लो और याद करने का प्रयास कर लो। उसके बाद में आप टेलीग्राम से पीडीएफ लेके पीडीएफ की रीडिंग कर लेना, चाहे प्रिंट निकाल लेना। प्रैक्टिस करनी है आपको टेस्ट पेपर की, तो ऑब्जेक्टिव मैं यूट्यूब पर ही करवा दूंगा। फिर भी आप और प्रैक्टिस करना चाहो उसकी दोबारा बाद में, तो फिर yes_guru एप्लीकेशन है, वहाँ पे इसकी टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल है। ठीक है, तो अब हम शुरू करते हैं। चूँकि जनवरी जो है वहाँ से हम शुरू कर रहे हैं, तो जिसमें दिसंबर की घटनाएं भी हम लेंगे, दिसंबर की घटनाओं से कवर करेंगे, जिसमें कि विधानसभा चुनाव है वो एक महत्वपूर्ण यहाँ से टॉपिक बनता है करंट अफेयर का। तो सबसे पहले आप ये ध्यान में रखना, सीधी सी बात है कि सोलहवीं विधानसभा के चुनाव अभी हुए थे, यानी अब तक पंद्रह विधानसभाएं के चुनाव हो चुके थे, ये सोलहवें थे। और भारत में लोकसभा के हुए थे वो थे अठारहवें। तो देखो यहाँ छः और आठ सम संख्या है, दो का गैप है, ये आपको याद रखना है, इतनी खास बात। ठीक है, अगली बात, चुनाव हुए कब थे? तो 25 नवंबर, यानी जब घटना घटती है उस समय तो अपने को याद रहता है, चार छः महीने बीत जाते हैं तब हम ये चीज़ें भूल जाते हैं। 25 दिसंबर क्रिसमस डे होता है, अटल बिहारी वाजपेयी जी का जन्मदिन भी है, उससे एक महीना पहले, ऐसे आप याद रख सकते हैं, 25 नवंबर जो है 2023 को चुनाव हुए थे।
राजस्थान में राज्यपाल कलराज मिश्र है, जिन्होंने भजनलाल शर्मा जो है उनको मुख्यमंत्री पद की शपथ दिलाई। यहाँ पे आप ये भी इम्पोर्टेंट है कि मुख्यमंत्री का जो पद है वो अनुच्छेद एक में है। एक में मंत्रिपरिषद की बात कही गई है कि राज्यपाल मंत्रिपरिषद की सलाह से जो कार्य करेगा। और उधर हम बात करें भारत के समय केंद्र की, तो वहाँ पे चौहत्तर में जो है तिहत्तर हाँ चौहत्तर में है मंत्रिपरिषद और पिचहत्तर में जो है प्रधानमंत्री पद का उल्लेख है। तो यहाँ पे आपको एक अनुच्छेद भी ध्यान में रखना है। तो मुख्यमंत्री को शपथ कौन दिलाते हैं? राज्यपाल। मुख्यमंत्री को और मंत्रियों को शपथ राज्यपाल दिलाते हैं। भजनलाल शर्मा जो है राजस्थान के चौदहवें मुख्यमंत्री है। ठीक है, अब विधानसभा सोलहवीं है तो चौदहवें कैसे हुए? क्योंकि जैसे व्यक्ति की दृष्टि से है ये, क्योंकि मोहनलाल सुखाड़िया है और वो कई बार लगातार रह गए थे सबसे ज़्यादा लंबे समय तक, सत्रह साल। और क्रमांक से छब्बीस छब्बीसवें हैं। क्रमांक से ऐसे हैं कि मान लो कुछ कम ही रहे, जैसे हीरालाल देवपुरा बहुत कम रहे, तो उस हिसाब से छब्बीसवें जो है क्रमांक से हैं। क्षेत्र जो है वो सांगानेर है इनका, विधानसभा जो क्षेत्र है वो जयपुर का, और मूलतः है ये भरतपुर जिले के हैं। शपथ का कार्यक्रम 15 दिसंबर को रखा गया था और दो उप मुख्यमंत्री बनाए गए हैं, आपको पता है अच्छे से। दिया कुमारी जो है विधानसभा क्षेत्र है इनका विद्याधर नगर, और प्रेमचंद बेरवा जो है ये है दुदू। ठीक है, दोनों को ही उप मुख्यमंत्री जो है वो बनाया गया है। प्रोटेम स्पीकर कौन थे, ये इंपॉर्टेंट प्रश्न यहाँ से बनता है, तो आपको ध्यान रखना है, कालीचरण सराफ। प्रोटेम का मतलब ये हुआ कि जब तक स्पीकर यानी विधानसभा का अध्यक्ष अपने सदस्यों में से बहुमत से चुना नहीं जाता, तब तक उनको कार्रवाई चलाने के लिए जो अस्थायी स्पीकर जो है उनको प्रोटेम स्पीकर बोलते हैं, वो ही सबको शपथ दिला देते हैं लगभग। तो विधानसभा के सदस्यों को पद की शपथ दिलाई। कालीचरण सराफ जो है ये सबसे वरिष्ठ विधायक है, आठ बार विधायक रह गए, वर्तमान विधानसभा में सबसे सीनियर है। विधानसभा के स्पीकर कौन बने, तो स्पीकर बनाया गया है वासुदेव देवनानी को, जो पहले शिक्षा मंत्री भी रह चुके हैं पिछली सरकार में। विधानसभा के जो स्पीकर है उनके लिए अनुच्छेद 178 है संविधान का, ये भी आपको ध्यान में रखना है। जबकि लोकसभा का जो स्पीकर है उसके लिए कितना अनुच्छेद है आप कमेंट कीजिए। अजमेर उत्तर से ये विधायक है वासुदेव जी देवनानी। क्लियर? तो देखो, एक तो विधानसभा अध्यक्ष ध्यान में आपके, और प्रोटेम स्पीकर आपको याद रखना है कालीचरण सराफ। उसके अलावा इधर आप ये भी याद रखें, मुख्य सचेतक जोगेश्वर गर्ग विधायक ही है, उन विधायक को ही बनाते हैं। नेता प्रतिपक्ष तो ये है टीकाराम जूली, ये भी आपको याद रखना है। तो आपने कमेंट कर दिया होगा, लोकसभा के लिए है तिरानवे, अनुच्छेद तिरानवे में लोकसभा अध्यक्ष जो है उनका उल्लेख है। अब पार्टी वाइज सीटों की बात करें तो भारतीय जनता पार्टी की 115 सीटें आई है और वोट प्रतिशत मिला है 41। कांग्रेस की आई है 69 और भारतीय आदिवासी पार्टी बीएपी बाप, तो ये अभी RAS मेंस के एग्जाम में इसका प्रश्न जो है पूछा गया था। उसमें भी currentaffairs के कुछ क्वेश्चन आते हैं पॉलिटिकल वाले पार्ट में, तो कि भी इस पार्टी की कितनी सीटें हैं, वो टुकड़ों में था ऐसे, और उसमें कितने प्रतिशत वोट मिले हैं। तो सीटें आप ध्यान में रखें, तीन सीटें इसमें, क्योंकि तीन नंबर की बड़ी पार्टी यही है। भाई दो तो सभी जानते हैं कि बीजेपी कांग्रेस, तीसरी बड़ी पार्टी कौन सी है, तो ये क्षेत्रीय पार्टी जो है ये है भारतीय आदिवासी पार्टी। अब यहाँ पे तस्वीरें आप देख सकते हैं, जानते हैं अच्छे से, भजनलाल जी शर्मा, ये उप मुख्यमंत्री दिया कुमारी, ये प्रेमचंद बैरवा। आप ध्यान में रहें, उप मुख्यमंत्री पद का उल्लेख संविधान में वैसे कहीं नहीं है, ये व्यवस्था के लिए ही किया हुआ है, मंत्री पद ही होता है, कैबिनेट मंत्री ही होता है। अगली बात आगे चलें इसमें, राजस्थान विधानसभा की 200 सीटों में से एक सौ निन्यानवे पर, पर ही मतदान हुआ। ये जो निन्यानवे का फेर है ये लगभग हर चुनाव में चलता है। होता क्या है कि जैसे मान लो 200 सीटों पे हो रहा है तो कहीं ना कहीं ऐसी घटना हो जाती है कि कई विधायक बुजुर्ग होते हैं, कोई और है, तो मृत्यु हो जाती है। तो अब की बार क्या हुआ, गंगानगर में करणपुर है, तो वहाँ पे जो विधानसभा क्षेत्र है, तो वहाँ पे कांग्रेस पार्टी के जो उम्मीदवार थे गुरमीत सिंह कुन्नर, उनका निधन हो गया। तो जहाँ निधन हो जाता है फिर वहाँ पे हाथों हाथ फिर नहीं होते, क्योंकि वो तो फॉर्म वगैरह तो भर दिए जाते हैं पहले ही, तारीख चली जाती है, तो फिर हाथों हाथ फिर प्रत्याशी नहीं बनाया जाता, फिर वहाँ पे चुनाव बाद में ही होते हैं। तो वो चुनाव स्थगित करना पड़ा। तो उसके बाद में फिर वहाँ पे आपको ध्यान में होगा कि वो टीटी है, उनको मंत्री बना दिया गया था, प्रत्याशी थे आगे चुनाव के, फिर वो हार गए थे। तो गुरमीत सिंह कुन्नर के शायद ये पुत्री है रूपिंदर सिंह कुन्नर, ये वहाँ से विधायक जो है वो जीत गए, बाद में चुनाव हुए जो पुनः चुनाव में। अब है एक प्रश्न ये कि भाई सबसे ज़्यादा वोटों से कौन जीता, तो जो उप मुख्यमंत्री है ना दिया कुमारी जी, ये ही जो है सबसे ज़्यादा वोटों से जीते। कितना, इकहत्तर हज़ार वोटों के अंतर से। इकहत्तर हज़ार का ये वोटों का क्या है अंतर है, ये जो गैप था ना हराने का वो। लोकसभा के चुनाव में सबसे ज़्यादा वोटों से कौन जीते, कमेंट करके आप बताना, अंतर से। सबसे कम मतों से अंतर कोटपूतली से भाजपा के हंसराज पटेल, केवल 321 वोटों से, केवल 321 है।
सबसे युवा विधायक, अब आप सोचिए जैसे कोई 100-200 वोटों से हारता है तो बड़ा अफसोस भी होता होगा, और एक वोट से हार जाए, ऐसा भी हुआ है अपने सीपी जोशी वो हार गए थे, तो भी ये लोकतंत्र का ही है देखो सिस्टम कि हो जाता है। सबसे युवा विधायक ये रविंद्र सिंह भाटी है, जो यूट्यूब पे खूब इनके वीडियोस भी चलते हैं, आ, तो 25 वर्ष के ही है शिव विधानसभा से। और आपको पता ही है कि 25 वर्ष न्यूनतम आयु है चुनाव लड़ने के लिए। यूपीएससी वगैरह के लिए इक्कीस साल है फॉर्म भरने की, वो उसके लिए। और अगर हम इधर की बात करें लोकसभा की, विधानसभा की 25 साल है, राज्यसभा और विधान परिषद की 30 साल है न्यूनतम आयु, और राष्ट्रपति इनके लिए 35 वर्ष है। महिलाओं की स्थिति क्या है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। कुल 142 महिलाओं ने चुनाव लड़ा, जिसमें से 20 महिलाएं जीत गई। अच्छा स्कोर है पुरुषों की तुलना में अगर देखें तो परसेंटेज के हिसाब से कुल में से तो 20 महिलाएं जीत गई, परंतु फिर भी 200 की 20 इसका मतलब अभी 10% ही है। और इनमें से भी अगर हम बात करें तो अनुसूचित जनजाति की दो महिलाएं जीती है, अनुसूचित जाति की छः महिलाएं जीती है। हालांकि यहाँ महिलाओं को अलग से कोई आरक्षण नहीं है, ये ऐसे डाटा उसमें अवेलेबल थे तो आपको बता दिए। और अगर आपसे पूछें कि भाई विधानसभा में अनुसूचित जाति के लिए कितनी सीटें आरक्षित है, एसटी के लिए कितनी आरक्षित है, बताओ बताओ देखें आप। तो वो आरक्षण के अनुसार निकालो, अगर आपको आरक्षण पता है बारह और सोलह प्रतिशत तो आप वैसे भी निकाल सकते हो। तो इस प्रकार महिलाओं का प्रतिशत दस है, तो आपको इतना याद रखना है बीस महिलाएं हैं। पिछली बार थी तेईस, पिछली बार से तीन कम है, तो आप बीस याद रखना, एकदम बीस ट्वेंटी, ठीक है, दो सौ का बीस सीधा याद रह जाएगा। तो सीटें अगर हम विधानसभा की बात करें ना, तो ये है चौंतीस और ये है पच्चीस, और लोकसभा में जो है वो चौरासी है, चौरासी और शायद सैंतालीस ऐसा कुछ है। तो अब है पांच सांसद है वो भी चुनाव जीतने में सफल रहे। फिर तो इनको अभी यानी ये ऑलरेडी उस समय एमपी थे, ठीक है, इनको टिकट दी गई। तो बाबा बालकनाथ, राज्यवर्धन सिंह राठौड़, दिया कुमारी, किरोड़ीलाल मीणा और हनुमान बेनीवाल। तो इन्होंने फिर क्या किया कि वहाँ सांसद पद से त्याग पत्र दे दिया और विधायक पद को संभाल रहे हैं। अब बात आती है आगे इधर मुख्यमंत्रियों की कि राजस्थान के अब तक कितने उप मुख्यमंत्री रह गए, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। टीकाराम पालीवाल, जैसे आपके ध्यान में होगा कि भाई हम पढ़ते हैं कि सबसे पहले निर्वाचित मुख्यमंत्री मनोनीत तो हीरालाल शास्त्री थे, चुनाव लड़, लड़ने के बाद आप बने, तो टिक्का आप याद रखें तिलक लगा के निर्वाचित हुए तो टीकाराम पालीवाल। तो ये पहले मुख्यमंत्री भी है। उसके बाद में फिर क्या हुआ कि जयनारायण व्यास जो है वो बन गए थे, तो इनको बना दिया उप मुख्यमंत्री। ठीक है, तो ये उप मुख्यमंत्री थे राजस्थान के पहले, ये भी आप ध्यान में रखना। दूसरे हरिशंकर बाबड़ा, तीसरे और चौथे जो है अशोक गहलोत जी मुख्यमंत्री की जो पहले वाली सरकार थी, फर्स्ट टर्म जो था, जो अठानवे से 2003 था, उसमें उसमें जो है उन्होंने दो उप मुख्यमंत्री बनाए थे। कमला बेनीवाल, तो यहाँ से भी पहली महिला उप मुख्यमंत्री पूछ सकते हैं, तो पूछे तो नॉर्मल विद्यार्थी हो सकता है, पढ़ा हुआ नहीं तो दिया कुमारी कर दें, परंतु दिया कुमारी नहीं है, कमला बेनीवाल जो है वो थी। फिर बनवारी लाल बैरवा दो समय थे। फिर वापस अभी जो अशोक गहलोत जी की पूर्व वाली जो टर्म थी, जो अभी इससे पहले भजनलाल जी से पहले, तो उसमें भी सचिन पायलट को बना रखा था, आपको पता ही है। फिर कोरोना के बाद में वो होटल वाली और घटनाएं हुई, फिर उनको हटा दिया था। अब जो है वर्तमान में ये दो है, ये आपको पता ही है। आगे बात करें राजस्थान के मुख्य निर्वाचन अधिकारी, तो प्रवीण गुप्ता। तो राजस्थान में ये जो लोकसभा, जो राजस्थान में लोकसभा के हो चाहे राज्यसभा के हो चाहे विधानसभा के चुनाव हो, तो भारत निर्वाचन आयोग करवाता है। और पंचायती राज और जो नगरीय निकाय है उनके चुनाव राज्य निर्वाचन आयोग करवाता है। मतदान का प्रतिशत क्या रहा, तो ये आपको याद रखना है पिचहत्तर पॉइंट पैंतालीस। कैसे याद रहेगा, इजीली सी बात है कि अभी पिचहत्तरवां अमृत महोत्सव सब जगह मनाया जा रहा था, आज़ादी को पिचहत्तर साल हो गए थे, तो आप सीधा सीधा याद रख लेना कि पिचहत्तर परसेंट तो है, साढ़े पिचहत्तर के लमसम है, तो पिचहत्तर पॉइंट चार पाँच प्रतिशत, तो आप इसे याद रख लेना। सर्वाधिक मतदान ग्रामीण क्षेत्र में बांसवाड़ा में हुआ। कलराज मिश्र राज्यपाल महोदय ने 22 मंत्रियों को शुरुआत में ही पद और गोपनीयता की शपथ दिला दी थी, और 22 तो वो हो गए, और दो शायद वो उप मुख्यमंत्री मंत्री 24 हो गए थे, फिर टीटी का इस्तीफे से 23, ऐसी कुछ संख्या है। राजस्थान सरकार के मंत्रिमंडल में दो महिलाएं, वो अपन मंत्रिमंडल और देख लेंगे दोबारा। तो ये भी इम्पोर्टेंट है कि मंत्रिमंडल में कितनी महिलाएं हैं, तो दो महिलाएं जो है वो है, एक तो दिया कुमारी जो कि मंत्रिमंडल में उप मुख्यमंत्री पद पे है, वित्त मंत्री भी है, और दूसरे हैं मंजू बाघमार, तो ये राज्य मंत्री शामिल है इसमें। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है, दिया कुमारी और मंजू बाघमार। उसके बाद ये बात हो गई अपने चुनाव की, क्लियर। तो चुनाव में आपको सबसे ज़्यादा जीत, सबसे कम जीत, महिलाएं 20 याद रखना है, वोट का प्रतिशत याद रखना है पिचहत्तर पॉइंट चार पाँच। उसके अलावा मुख्यमंत्री कहाँ से विधायक है भी देख सकते हैं, उप मुख्यमंत्री अभी दो है, टोटल अब तक सात रह चुके हैं या सात हुए हैं। तो इस प्रकार के कुछ फैक्ट आपको याद रखने हैं। अब कुछ और घटनाएं, लखपति दीदी सम्मेलन योजना चल रही है, लखपति।
लखपति मतलब जो महिलाएं हैं, ग्रामीण महिलाएं हैं, जो गरीब महिलाएं हैं, उनके लिए स्वयं सहायता समूह बनाकर उनको लोन देकर और उनको जो है रोजगार दिया जाएगा और फिर वो जो है लाखों रुपए कमा सकती है, मतलब साल में या जैसे जिस हिसाब से। तो लखपति नाम दिया गया कि वो लखपति दीदी जो है वो है। और इसमें हाँ, जो हस्तशिल्प है और है, तो इसमें रूमा देवी एक आदर्श के रूप में जानी जाती है। तो ये जैसलमेर में आयोजित हुआ लखपति दीदी योजना के लिए। इसमें राष्ट्रपति महोदया आई और राज्यपाल महोदय भी गए और जैसलमेर के शहीद पूनम सिंह स्टेडियम में हुआ। राजस्थान ग्रामीण आजीविका परिषद है राजीविका, उसके द्वारा ये किया गया। अब अगला है दिव्य कृति सिंह को मिला अर्जुन अवार्ड। ये भी इम्पोर्टेंट प्रश्न है। दिव्य कृति सिंह, तो ये महिला घुड़सवार खिलाड़ी है और भारत की ही, राजस्थान की नहीं भारत की एकमात्र महिला घुड़सवार खिलाड़ी है जिसको अर्जुन अवार्ड मिला है। घुड़सवारी में इन्होंने अभी जो एशियाई खेल हुए थे 2023 में गुआंगझू में, उसमें इन्होंने गोल्ड मेडल जीता। वर्ल्ड प्रतियोगिता में भी इन्होंने पदक जीता। और भारत निर्वाचन आयोग ने ये है, आप देख पा रहे हैं, राष्ट्रपति महोदय के द्वारा इनको अर्जुन अवार्ड, इसमें अर्जुन जो है वो तीर चलाते हुए इस प्रकार का एक प्रतीक चिन्ह भी इसमें होता है। तो ये निर्वा भारत निर्वाचन आयोग ने अभी चुनावों के दौरान इनको स्टेट इलेक्शन आइकन भी बनाया। तो प्रश्न कहीं से भी पूछा जा सकता है। मंथली जो क्वेश्चन आते हैं, ये न्यूज की घटनाएं रियल घटनाएं होती है, न्यूज़पेपर से भी कवर होती है। न्यूज़पेपर से कवर अपन करते टाइम लगता है। मंथली जो पुस्तकें आती है क्रोनोलॉजी और उनमें भी कवर होता है। उस पढ़ने वाला चाहिए, एक बार पढ़ लो, रिवीजन कर लो, सुन लो। तो ये भी अभी जो RAS मुख्य परीक्षा जो हुई थी अभी एक दो दिन पहले, उसमें प्रश्न पूछा गया था दिव्यकृति सिंह। बीकानेर हाउस, तो कॉलेज AP एग्जाम में भी पहले प्रश्न पूछे गए थे जो हमने पढ़ाया। तो आगे कॉलेज AP एग्जाम है असिस्टेंट प्रोफेसर का, तो संस्कृत शिक्षा विभाग के एग्जाम है सेकंड ग्रेड, और वो उनमें उसके अलावा और भी एग्जाम होते हैं, तो उसके लिए आपके सीईटी है और सब में उपयोगी रहेगा। बीकानेर हाउस, नाम बीकानेर हाउस है, दिल्ली में है। तो इसका निर्माण अंग्रेजों के समय बीकानेर के महाराजा के ठहरने के लिए किया गया था, तो नाम रख दिया बीकानेर हाउस। राजस्थान सरकार ने इसे खरीद लिया और इसका संरक्षण और पुनरुद्धार किया। तो विरासत के संरक्षण के प्रयासों के लिए यूनेस्को ने, यूनेस्को तो ये काम है, वो ध्यान रखता है कि जो विरासत है, पुराने कोई बने हुए चीज़ें, तो कहता है कि भी उनका संरक्षण रखो। तो इसने कहा तो बढ़िया काम किया आपने। तो इन्होंने क्या है, विरासत संरक्षण पुरस्कार दिया गया। किसको? बीकानेर हाउस दिल्ली को। ठीक है। राजस्थानी भाषा का साहित्य पुरस्कार केंद्रीय साहित्य अकादमी है, दिल्ली में, उसके द्वारा राजस्थानी भाषा अपने वाली के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार जो है, मतलब राजस्थानी भाषा में कोई किताब लिखते हैं और वो अच्छी चल जाती है तो उसको मिलता है। तो इसमें अपने मिला है गजेंद्र सिंह राजपुरोहित, गजेंद्र सिंह राजपुरोहित को दिया गया है। इनकी रचना का नाम है पड़कती प्रीत। पड़कना आप जानते होंगे मारवाड़ी में, मतलब चमकना, पड़कना मतलब चेहरे के ना पड़की पड़ रही है, तो पलकना है चमकना, तो पड़कती प्रीत के लिए दिया गया है। एक लाख रुपए इसमें पुरस्कार भी दिया जाता है राशि। तो याद रखें, इंपॉर्टेंट है, राजस्थानी भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार पड़कती प्रीत। ठीक है, साहित्य आप नया नया लाते हैं, चमक होती है किताब के ऊपर ऐसे पॉलीथीन वगैरह चढ़ी हुई, तो पड़क से ऐसे याद रख लेना, पड़कती साहित्य अकादमी पड़कती। स्नेक सांप, स्नेक सांप सर्प, तो पहला सांप उद्यान इंपॉर्टेंट है, सीधा सीधा प्रश्न पूछा जा सकता है, सांप उद्यान। अब आप पढ़ा हुआ नहीं है तो हम तुक्का लगाते हैं फिर कि सांप है शायद उदयपुर में ज़्यादा होंगे, कहीं बांसवाड़ा में होंगे, कहाँ करें, तो ऐसा नहीं है, आपको याद रखना है कोटा। ठीक है, पहला सर्प उद्यान कहाँ? कोटा। कोटा में ही प्लेनेटोरियम, कोटा में ही ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट, और कोटा में वो भी है, कोटा नहीं देखा तो क्या देखा, कोटा में तारामंडल, वो प्लेनेटोरियम एक ही बात है, वो भी है, स्थापित किया जा रहा है। तो कोटा में खोला जाएगा, जिसमें उनतीस प्रकार के भारतीय और वो अमेरिकी। तो अब आपको यहाँ कोई प्रश्न नहीं बनेगा कि भी कितने प्रकार के उनतीस प्रकार, अट्ठाईस प्रकार, ऐसे नहीं, कितने प्रकार के अमेरिका के, तो ये तो केवल जानकारी के लिए कि एक दो लाइन एक्स्ट्रा हो तो आपके दिमाग में नहीं कि अच्छा इस प्रकार के तरह तरह के सांप होंगे और लोग उनको देख सकते हैं। सांपों को भी देखो देखने का जो है वो पर्यटन के हिसाब से होता है। अब है विकसित भारत संकल्प यात्रा। ये चुनावों के जस्ट बाद दिसंबर जनवरी में आपको याद होगा गांव में अभियान वगैरह होते थे, ये चलाई गई थी विकसित भारत संकल्प यात्रा। विकसित भारत बनाने का सपना दो हज़ार सैंतालीस का है, मोदी जी का, केंद्र सरकार का प्रयास है कि दो हज़ार सैंतालीस तक सरकार जो है, भारत जो है वो विकसित बन जाए, और निश्चित रूप से सबके प्रयासों से ही संभव होगा। तो इसका शुभारंभ जो है वर्चुअल रूप से हुआ टोंक से, ये आपको याद रखना है, टोंक, ठीक है, कि भाई इसको ऑनलाइन ही शुभारंभ किया ताकि क्या है कि कोई विकसित भारत है ना तो कोई टोके नहीं, ठीक है, कि भाई क्या चल रहा है, क्या प्रोग्राम है, तो टोके नहीं, तो टोंक ऐसे ट्रिक से याद रख लेना। सोलह दिसंबर, पंद्रह दिसंबर को तो वो क्या आया था, पहले एक तारीख आई थी ना, तो सोलह दिसंबर जो है वो प्रधानमंत्री मोदी जी ने और भजनलाल शर्मा ने इसको किया। इस यात्रा का उद्देश्य क्या था? फ्लैगशिप जो योजनाएं हैं केंद्र सरकार की, उनको लोगों तक पहुंचाना, बताना, जानकारी देना और लाभान्वित करना। शिल्पग्राम उत्सव, तो शिल्पग्राम जो है उदयपुर में है। उदयपुर में पश्चिमी क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र, ये भी याद रखना है। ये क्या है, भारत में सांस्कृतिक केंद्र है अलग अलग, जैसे पश्चिमी क्षेत्र राजस्थान में हो गया, पूर्वी क्षेत्र असम साइड में है, उत्तरी क्षेत्र दक्षिण मध्य, मध्य ऐसे सात है ये। तो अपने राजस्थान में उदयपुर में है ये पश्चिमी क्षेत्र। तो इसमें दस दिवसीय शिल्प ग्राम उत्सव का आयोजन किया गया राज्यपाल महोदय के द्वारा। पीईकेबी ये क्या है? तो ये छत्तीसगढ़ में कोयले के भंडार है जो राजस्थान के लिए आ, मतलब दिए गए हैं हिस्से में। तो राजस्थान विद्युत उत्पादन निगम जो है ना, इसको मिला हुआ है ये। कोई इनका सिस्टम होता होगा खरीदने का। और तो कोयले की खाने हैं जिनको परसा ईस्ट और कांटा बेसिन, परसा ईस्ट कांटा बेसिन, और शायद इसमें नाम ही नहीं है, परसा ईस्ट कांटा बेसिन ऐसा नाम है। तो परसा या पारसा ईस्ट कांटा बेसिन, ठीक है, ये आप ध्यान में रख लेना। बेसिन मतलब वो क्षेत्र हो गया, और ईस्ट पूर्व की ओर, तो इस हिसाब से कोई वो एरिया को ब्लॉक बांट रखा होगा, तो आपका नाम ध्यान में रखना कि क्या है भाई, ये कोयले की खाने हैं बस। तो ये केंद्रीय कोयला मंत्रालय के द्वारा इसको स्टार रेटिंग अवार्ड भी मिला है, हो सकता है सही तरीके से उसका इस्तेमाल किया हो इसके लिए। अब है अखिल भारतीय हस्तशिल्प मेला। तो हस्तशिल्प मतलब हाथ से बनी हुई जो कलाकृतियां हैं, चीज़ें हैं, खिलौने हैं, फर्नीचर का सामान है आदि चीज़ें, जो है सजावट की चीज़ें आदि। तो ये कहाँ हुआ? तो इसका आयोजन राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक जो नाबार्ड है ना, जो लोन वगैरह देती है संस्थाओं को, तो मुंबई में इसका मुख्यालय है, द्वारा किया गया। जयपुर के जवाहर कला केंद्र में आयोजित हुआ। ज़्यादातर जो प्रोग्राम होते हैं वो जयपुर के जवाहर कला केंद्र में होते हैं, और ऑप्शन में रविंद्र मंच, जवाहर कला केंद्र आए तो आप जवाहर कला केंद्र अक्सर कर देना इनमें। रेखा मीणा, ये रेखा मीणा जो है खेतड़ी की शायद ये इंजीनियर हो सकती है। तो इनको लंदन में एक प्रोग्राम में कार डिजाइनिंग के क्षेत्र में, कारों की भी डिज़ाइन तैयार करने वाले लोग होते हैं, विद्वान एक्सपर्ट, तो क्षेत्र में विश्व का प्रतिष्ठित सी डी एन, हो सकता है कार डेवलपमेंट ऐसा कुछ होगा, तो पीपल अवार्ड दिया गया। तो आप ये नाम ध्यान में रखें, रेखा मीणा, कार डिजाइनिंग। देखो नाम में ही रेखा है तो कार की डिजाइनिंग में ही हिसाब से मान लो वो करते हैं रेखाएं बना बना के, तो ऐसे ट्रिक से आप याद रख सकते हो। कॉन्स्टिट्यूशन क्लब, संविधान क्लब, तो जयपुर में बनना है विधानसभा के पास में।
विन्नू गुप्ता, तो ये रेरा जो है राजस्थान रियल एस्टेट यानी जो ज़मीन संबंधी और जो है रेगुलेटरी अथॉरिटी है, नियम वगैरह बनाती है, तो उनके चेयरपर्सन जो है इनको बनाया गया है विनू गुप्ता। दीपेंद्र सिंह पलसाना, ये दिल्ली में आयोजित छियासठवें राष्ट्रीय निशानेबाजी प्रतियोगिता में दीपेंद्र सिंह ने 50 मीटर पोजीशन में स्वर्ण पदक जीता। तो आप ध्यान में रखें दीपेंद्र सिंह जो है वो निशानेबाजी में है। अभिनव चौधरी ये भी निशानेबाजी में है और इन्होंने भी पदक जीता। राष्ट्रीय निशानेबाजी चैंपियनशिप भोपाल में हुई। ये दिल्ली में आयोजित छियासठवां निशानेबाजी और ये राष्ट्रीय निशानेबाजी हो सकता है इसकी दूसरी कोई प्रतियोगिता भोपाल में हुई होगी। तो अपने को थोड़ा आप ये ध्यान में रखें कि भाई अभिनव चौधरी है या ऐसे नाम आ जाए कि किस खेल का खिलाड़ी है, तो आपको खेल ध्यान में रखना है। कई बार मिलान करने वाला प्रश्न भी आ जाता है। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो जो ज़्यादा फेमस है, जैसे मान लो दिव्यकृति सिंह है, तो वो तो आपको याद रखना ही रखना है। अनंत जीत ये भी निशानेबाजी में है। अल्पना कटेजा ये इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है, राजस्थान विश्वविद्यालय की कुलपति बनाई गई है। तो ये तस्वीर में भी आप देख रहे हैं, ये मैम है। राजस्थान उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन बनाए गए हैं? तो ये हम घटनाएं जनवरी की पढ़ रहे हैं, ध्यान रखना, आप अभी से जोड़ दो। तो मानिंद्र मोहन श्रीवास्तव बनाए गए हैं। पेपर लीक बड़ी खतरनाक घटना, उसकी जांच के लिए जो एसआईटी है, स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम, उसके नेतृत्व कौन कर रहे हैं? आप अच्छे से वाकिफ होंगे, अखबार में भी तस्वीर आती रहती है, टीवी पे, मीडिया में, खूब अच्छे, मतलब बहुत शालीन शांत स्वभाव के हैं और कार्य बड़ा इनका कठोर है, तो बहुत अच्छा कार्य इनका चल रहा है। तो एडिशनल डीजीपी वी के सिंह जो है उनको सौंपा गया है और उम्मीद करते हैं कि ये एक एक कड़ी से कड़ी जोड़ के जितने भी दोषी है पेपर लीक के, आज ही नहीं पिछले पाँच दस सालों में जितने भी जब तक है और जितना पकड़ा जाए इनको सबको सलाखों के पीछे डाला जाए, ताकि कुछ तो नई पोस्टें भी और खाली और पोस्टों में बैठे हैं वो, और उसके अलावा दोबारा भी कोई ऐसी जल्दी से हिम्मत नहीं करें। शतरंज प्रतियोगिता, इसमें कियाना, कियाना परिहार जो है उन्होंने पदक जीता है, उदयपुर की है। तो कियाना का संबंध किस खेल से है? शतरंज से, तो ये आप ध्यान में रखना। जयपुर में नाहरगढ़ है, आपने देखा होगा कभी, शायद वो एक जैसे नौ महल भी इसी में होंगे, कहाँ है वो? तो वैक्स म्यूजियम यानी जो मोम के पुतले वगैरह बनते हैं, लंदन में तुषार द म्यूजियम है, दुबई में भी है, तो इसी प्रकार से अपने यहाँ भी बनाया गया है, 2016 में बनाया था। तो उसमें हाल ही में किस महान हस्ती की मूर्ति लगाई गई, तो आपको ध्यान में रखना है, डॉक्टर बाबा साहब जो अंबेडकर है उनका स्टेचू लगाया गया था।
उनका जो महापरिनिर्वाण दिवस है, उनकी जो मृत्यु हुई, तो वो जो तारीख है वो 6 दिसंबर है। तो शायद इसी दरमियान उनके जो पुण्यतिथि के उपलक्ष्य में ये लगाया गया था। जन्म दिवस से आप वाकिफ़ है ही, अंबेडकर जयंती 14 अप्रैल उन्नीस अठारह सौ इक्यानवे जन्म हुआ था, तो 14 अप्रैल। तो इस प्रकार से प्रिय विद्यार्थियों, हमने जनवरी महीने की जो प्रमुख घटनाएं हैं वो हमने यहाँ पे, जनवरी का तात्पर्य हुआ कि दिसंबर महीने की घटनाएं जो हमने यहाँ पे देख ली है। अगली क्लास में फरवरी माह का, फरवरी में जनवरी की घटनाएं, फरवरी माह के हिसाब से हम करंट अफेयर देखने वाले हैं। फिर ये कंप्लीट हो जाएगा जैसे जुलाई तक, फिर हम वापस यहाँ से जो क्वेश्चन बनते हैं उनका भी अभ्यास आपको करवाएंगे। धन्यवाद।